नमस्कार किसान साथियों, My Krishi Gyan YouTube चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो किसान साथियों, बात करेंगे आज मिर्च की फसल की, जो कि हम आए हैं गांव सिरखेड़ा। तो ये हमारी नर्सरी का वहाँ का ही पौधे हैं। तो आज किसान से ही पूरी बातचीत करेंगे कि इन्होंने क्या किया है मिर्च में अभी तक और क्या क्या चल रहा है। तो बात करेंगे आज, तो इनसे अपन डिटेल ले लेते हैं, इनसे उनका नाम पता और पूछ लेते हैं। तो भैया आपका नाम बताइएगा।
नरेंद्र सिंह।
कहाँ आपका एड्रेस बताइएगा।
गांव सिरखेड़ा,
आगे पूरा बताइए।
तहसील जिला नीमच।
अब बात करेंगे तो ये कौन सी वैरायटी है?
राशि की सोनल।
ये राशि सोनल में मिर्च वैरायटी है जो कि मेरी नर्सरी के पौधे हैं। तो बात करेंगे अब इसमें, ये आपने कब लगाया था?
चौबीस जून।
चौबीस जून चौबीस जून को लगाया था। तो अब इसमें अभी इन्होंने तुड़ाई कब कब की है वो जान लेते हैं। तो इसमें पहली तुड़ाई आपने कब की थी?
सैंतीस दिन।
इन्होंने सैंतीसवें दिन इसकी पहली तुड़ाई कर ली थी। और उसमें कितना मिर्च निकला आपका?
बीस किलो।
आ, ये कितने पौधे हैं आपके यहाँ पर?
ये अपने तैंतीस सौ पौधे।
आ, इनके पास तीन हज़ार तीन सौ पौधे हैं और बीस किलो पहली हार्वेस्टिंग में निकला था, जो कि सैंतीसवें दिन उन्होंने तुड़ाई कर ली थी। अब उसके बाद में दूसरी तुड़ाई कब की आपने?
दस, पाँच सात दस दिन के बाद।
उसके दस दिन बाद हार्वेस्टिंग हुई थी दूसरी। कितना माल निकला?
उसमें चालीस किलो करीब।
उसमें चालीस किलो मिर्च निकली थी। और अब अभी क्या पोजीशन है, अभी क्या तुड़ाई चल रही है?
हाँ, थोड़ा ही चल रही।
अभी कितना निकल रहा है?
अभी एक लाइन, तीन लाइन की तोड़ रहे हैं, कभी बीस किलो निकलती है।
अच्छा, हाँ, तो अभी इन्होंने थोड़े से इसको डाइवर्ट कर दिया है छोटे छोटे टुकड़ों में। तो ये तीन तीन बेड का मिर्च निकाल रहे हैं, तो बीस किलो पच्चीस किलो एक एवरेज निकल रहा है इनका। तो अब माल बढ़ेगा कुल मिला के। तो आपको इसमें अभी तक क्या क्या परेशानी आई है? ज़्यादा परेशानी तो नहीं आई है?
ज़्यादा परेशानी तो नहीं आई, पर वाइट फ्लाई और थ्रिप्स।
अच्छा, वाइट फ्लाई और थ्रिप्स का है। तो वाइट वाइट फ्लाई और थ्रिप्स के लिए मैंने आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे वीडियो डाल रखी है, मैंने कहाँ क्या क्या कंट्रोल किया है, तो मैंने इनको वही बताया है और उसी से इन्होंने कंट्रोल किया है। तो एक नज़र अब इस मिर्च के पौधे पे डाल लेंगे हम। तो भैया ये देखिए, इस प्रकार से अभी पचास दिन की फसल हुई है और ये इस पचास से पचपन दिन की फसल हुई है। और इस प्रकार से ये देखिए बहुत बढ़िया मिर्च लगी हुई है। भैया बताना ये, ये देखिए बहुत बढ़िया मिर्च की सेटिंग हुई है। और अब उम्मीद लग रही है कि इनका एक बार में एक बार में लगभग निकलने का चांस रहेगा आ, कम से कम एक क्विंटल से डेढ़ क्विंटल एक बार हार्वेस्टिंग में। तो ये टुकड़े में करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी इसमें माल अपने को बढ़ने के ही चांस है। तो अभी तक तो ये हमारा मैनेजमेंट था। अब आगे हमारा थोड़ा सा इसमें फर्टिलाइज़र का रहेगा, तो मैं उसका भी एक वीडियो बनाऊंगा आप मेरे चैनल पे, तो फर्टिलाइज़र शेड्यूल भी बताएंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया प्लॉट है अभी तक। आप एक नज़र घुमा सकते हैं इस पूरे प्लॉट में। बहुत ही बढ़िया रौनक है अभी तक और कोई इतना डिसीज नहीं आया है। लिपकर्ल वायरस बहुत कम देखने को मिला है दो या चार पौधों में, जो कि हमने निकाल कर फेंक दिए हैं। तो इस प्रकार से ये हमारा मिर्च का प्लॉट है। तो अब बात करेंगे इसमें आगे क्या प्लानिंग है, तो इस हिसाब से अभी आप मेरे को बताएँगे अभी क्या रेट बिक रही है आपकी मिर्च?
अभी बिक्री है पचास।
चालीस से पचास रुपए करीबन बिक रही है। और मैंने आपको वैरायटी बताई है, राशि सोनल है, तो इस हिसाब से ये हमारे मिर्च का प्लॉट है। तो किसान साथियों, कैसी लगी हमारी ये जानकारी? यदि जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद किसान साथियों।